Hi, this is Priyanka Kuumar and welcome once again to my channel. Health is wealth, ये तो हमने बचपन से ही पढ़ा है, लेकिन इसे प्रूव किया इस साल 2020 में हम सब ने, जब हमने अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी दी, हर काम से ऊपर अपनी सेहत को रखा। Numerology में हमारे नंबर्स, हमारे पर्सनालिटी ट्रेट्स के अलावा हर प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को बताया जाता है। इतना ही नहीं, Numerology के थ्रू हमें हर आने वाले प्रॉब्लम से अलर्ट भी कर दिया जाता है। हमें बताया जाता है कि हमारी लाइफ में कौन-कौन से प्रॉब्लम्स आ सकते हैं और उसका सॉल्यूशन बताया जाता है। तो वैसे ही हमें यदि अपने बारे में पता हो कि हमें कौन-कौन से Health issues से अपने आप को संभाल के रखना है अपने अपने नंबर के हिसाब से, तो हमारे लिए ये बहुत ईजी हो जाएगा जब हम सारे precautions लेंगे और उस Health issues से अपने आप को बचा के रखेंगे। इसी सिलसिले में मैंने know your health problems through your numbers पे वीडियो बनाए हैं। ऐसे तो मेरे बहुत सारे वीडियोस हैं, लेकिन ये health problems के बारे में जो मैंने वीडियोस बनाए हैं Part 1 और Part 2, उसमें मैंने नंबर 1, 2, 3 और 4, 5, 6 के बारे में बताया है। आज मैं शुरू करूंगी नंबर 7 से। यदि आप में से कोई भी मेरा वो दोनों वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर कहीं लिंक आ रहा होगा, आप उसे क्लिक करके वो दोनों वीडियोस देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, आप उसे क्लिक करके देख सकते हैं, या मेरे चैनल पे जाके मेरे प्लेलिस्ट में भी वो सारे वीडियोस हैं, आप देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं नंबर 7 से। नंबर 7 के वो लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में सेवेंथ, सिक्सटीन्थ या ट्वेंटी फिफ्थ को। उन्हें रूल करता है प्लैनेट नेपच्यून। नंबर 7 के लोगों में जो जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है वो कहीं ना कहीं उनके मेंटल प्लेन से ही रिलेटेड होती है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं किसी भी चीज़ के बारे में, बहुत ज़्यादा वरी करते हैं। जब तक कि सब चीज़ स्मूथली चल रहा है तब तक तो ठीक है, वो अपना काम करते रहेंगे, लेकिन यदि थोड़ा भी ऊपर नीचे होता है, यदि किसी सिचुएशन से या फिर किसी इंसान की वजह से, तो वो ओवर थिंक करने लगते हैं, फिर वो नेगेटिव सोचने लगते हैं कि अब ये काम शायद नहीं होगा, ये गड़बड़ हो गया, ये ऐसा हो गया, वो वैसा हो गया, तो फिर उनकी पॉजिटिव थिंकिंग नहीं रहती है। सारे प्रॉब्लम्स आपकी मेंटल हेल्थ से ही रिलेटेड होते हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपको पूरे बॉडी पे इफेक्ट करते हैं। नंबर 7 और नंबर 2 में ये बहुत बड़ी सिमिलैरिटी है कि वो दोनों थोड़े अपने मेंटल प्लेन से ही अफेक्टेड होते हैं। इसलिए यदि आपने मेरा पहले वीडियो देखा होगा नंबर 2 के बारे में, तो आप ये समझ पाएंगे कि दोनों के जो हेल्थ एलिमेंट्स भी होते हैं वो कहीं ना कहीं सिमिलर ही होते हैं, इसीलिए दोनों के आपस में कंपैटिबिलिटी भी होती है। तो नंबर 7 के लोग क्योंकि बहुत ज़्यादा सोचते हैं किसी भी चीज़ के बारे में, ओवर वरी करते हैं, ओवर टेंस्ड हो जाते हैं, तो उन्हें एंजाइटी, नर्वसनेस, इंसोम्निया, जहाँ उन्हें नींद नहीं आती है रात रात भर, तो ऐसी प्रॉब्लम्स उन्हें फेस करनी पड़ती है। डिप्रेशन जैसे इश्यूज नंबर 7 के लोगों में देखे जाते हैं। नंबर 7 के जो लोग होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा कोई बात बुरी भी लग जाती है और यदि आप उनकी तारीफ़ यदि करते हैं तो वो आपके लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं। वो बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ले लेते हैं यदि आप उन्हें अप्रिशिएट करें तो। इनफैक्ट कैपेबिलिटी से ज़्यादा वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेते हैं। वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, इसलिए जो बाकी के नंबर्स हैं उन्हें बहुत ज़रूरत है कि नंबर 7 को बहुत अच्छे से समझें। नंबर 7 के बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो फिज़िकली बहुत एक्टिव रहते हैं, या तो एक्सरसाइज करते हैं या स्पोर्ट्स में जाते हैं, लेकिन बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो फिज़िकली उतने एक्टिव नहीं रहते क्योंकि उनका माइंड बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता है, वो कुछ ना कुछ सोचने में एक्टिव रहता है। तो इसीलिए नंबर 7 को बहुत ही काम रहना चाहिए, अपने माइंड को काम रखना चाहिए। तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि आप कोई ना कोई आप अपनी हॉबी ज़रूर अपनाइए, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं। या तो आपको कुछ लिखना बहुत पसंद आता है, या म्यूज़िक के लाइन में, या पेंटिंग, या कोई भी जो क्रिएटिव चीज़ है आपको बहुत अच्छी लगती है, तो आप अपनी वो हॉबी ज़रूर एक्सप्लोर कीजिए सो that कि आपका माइंड इंगेज रहे। आपके लिए योगा, मेडिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है करना, क्योंकि तब आपका माइंड हमेशा शांत रहेगा, काम रहेगा और आप भी ऐसी चीज़ों में इंगेज रहेंगे तो किसी भी चीज़ के बारे में आप नेगेटिव नहीं सोचेंगे। नंबर 7 के लोगों में Health issues यदि और बताऊं तो उन्हें स्टमक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है कभी ना कभी लाइफ में, या फिर उन्हें स्किन प्रॉब्लम होता है, कुछ भी, या तो पिंपल्स हो गए या स्किन एलर्जी हो गई, ऐसे उन्हें प्रॉब्लम्स उनमें देखे जाते हैं। नंबर 7 को अपने आप को ट्वेंटी फिफ्थ ईयर या फिर थर्टी फोर्थ ईयर या फोर्टी थर्ड ईयर, ऐसे सारे ईयर्स में जिसका टोटल 7 आता है, अपने आप को बचा के रखना चाहिए। इन ईयर्स में कुछ मेजर HEALTH PROBLEMS या Health issues उनके अंदर हो सकते हैं, तो अपने आप को ज़्यादा केयरफुल और अलर्ट रखना चाहिए इन ईयर्स में। अब मैं बात करती हूँ नंबर 8 के बारे में। नंबर 8 के वो लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में एट्थ, सेवनटीन्थ या ट्वेंटी सिक्स्थ को। उन्हें रूल करता है प्लैनेट सैटर्न। मैंने अपने पहले वीडियो में भी बताया है नंबर 8 के लोगों के बारे में कि उनका काम बहुत जल्दी पूरा नहीं होता, वो उनके सब काम में थोड़ा टाइम लगता है और जिसकी वजह से ये होता है कि वो भी बहुत ज़्यादा वरी करते हैं। इसकी वजह से कभी-कभी नंबर 8 के लोगों में भी डिप्रेशन जैसे प्रॉब्लम आते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अपने फ्रेंड्स नहीं बनाते, बहुत ज़्यादा सोशल नहीं होते हैं, तो इसीलिए उनमें मेलनकोलिया, जहाँ वो अकेलापन महसूस करते हैं, ऐसे भी प्रॉब्लम्स उनमें देखे जाते हैं।
नंबर एट के लोगों में लेग पेन या लेग्स में कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है या फिर उनके टीथ और ईयर से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। नंबर एट के लोगों में सर्जरीज होने के चांसेस होते हैं। वैसे तो जैसे कि हम लोग नंबर एट लिखते हैं, एक सर्कल ऊपर और एक सर्कल नीचे, तो कुछ नंबर एट के लोग होते हैं जो बहुत ही हेल्दी रहते हैं, लेकिन कुछ नंबर एट के लोगों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हमेशा लगा रहता है। वो छोटा बड़ा कुछ भी प्रॉब्लम्स हमेशा वो फेस करते रहते हैं हेल्थ रिलेटेड। तो उनमें वेरिकोज वेन्स हो गए या हेमरॉइड्स या इंटेस्टाइन, लिवर, इन सब से रिलेटेड कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स उनमें होते रहते हैं। उन्हें नॉन वेज फूड एकदम अवॉइड करना चाहिए और उन्हें नॉर्मल हेल्दी खाना खाने पे हमेशा फोकस रखना चाहिए। नंबर एट के लोगों को पैरालिसिस होने के भी चांसेस होते हैं। नंबर एट के लोगों को हमेशा केयरफुल रहना चाहिए अपने seventeenth, twenty sixth, thirty fifth, forty fourth इन ईयर्स में जिनका सम अप एट आता है। अब मैं बात करती हूँ नंबर नाइन के बारे में। नंबर नाइन के वो लोग होते हैं जो बॉर्न होते हैं किसी भी मंथ में नाइन्थ, एटीन्थ या फिर ट्वेंटी सेवेंथ को। इन लोगों को जो रूल करता है वो होता है प्लैनेट मार्स, जो एक फायरी प्लैनेट है। मार्स क्योंकि खुद बहुत ही हीटेड प्लैनेट है, तो आपको जो नंबर नाइन के लोग हैं उनमें सारे हीट रिलेटेड इश्यूज होते हैं, जैसे कि फीवर, किसी भी तरह का फीवर हो गया, मिजल्स, चिकन पॉक्स, ऐसी जो जो बीमारियां हैं जो हीट की वजह से होती हैं, पाइल्स, ये सारी बीमारियां आपको होने के चांसेस होते हैं। हाई ब्लड प्रेशर या फिर कुछ भी आ, ऐसी चीज़ जहाँ की आपको चोट लग जाए, आपके एक्सीडेंट हो जाए, आप बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट प्रोन होते हैं नाइन नंबर के लोग। आ, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि गलती हमेशा उनकी हो, वो खड़े रहेंगे, पीछे से आके उन्हें कोई धक्का मार देगा। तो ऐसे लोगों को हमेशा अपने आप को संभाल के रखना चाहिए, लेकिन कभी-कभी आपके हाथ में नहीं होता, आपको चोट लग जाती है। और नाइन नंबर बहुत ज़्यादा क्योंकि प्रोन होते हैं एक्सीडेंट के, तो उनमें ऐसा चोट या फिर फ्रैक्चर, सर्जरी, ऐसे बहुत सारे चीज़ें होती रहती हैं उनकी लाइफ में। वो बहुत ज़्यादा फिटनेस फ्रीक भी होते हैं, बहुत फिज़िकली एक्टिव रहना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो नहीं है लोग एक्टिव, फिज़िकली एक्टिव, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा फिज़िकली एक्टिव रखें। वो किसी न किसी स्पोर्ट्स से या आ, कोई एक्सरसाइज से अपने आप को हमेशा जोड़ के रखें, सो that कि आपकी एनर्जी सही डायरेक्शन में चैनलाइज हो। आप कभी भी अपनी एनर्जी को गलत डायरेक्शन में नहीं ले जाएं। मतलब कि यदि आप एक्सीडेंट प्रोन हैं तो ऐसा नहीं कि आप रैश ड्राइविंग करने लगें या आप किसी से फाइट करें जहाँ कि आपको चोट लगने की संभावना हो। तो इसीलिए इन सब चीज़ों में अपने आप को संभाल के रखने के लिए आप अपनी एनर्जी को सही डायरेक्शन में चैनलाइज करें। आपकी लाइफ में कभी ना कभी ऐसे सर्जरीज़ वगैरह होने के चांसेस रहते हैं या ब्लीडिंग होना, ये सब बहुत नॉर्मल चीज़ है आपके लिए। कहीं कट गया तो खून बह गया, ये सब चीज़ आपके लिए, आपके लाइफ में ये सब चीज़ चलती रहती है क्योंकि आपको रूल करता है प्लैनेट मार्स। आपको किडनी और ब्लैडर स्टोन होने के भी चांसेस होते हैं, आपको थ्रोट इन्फेक्शन या ब्रोंकाइटिस ऐसी भी प्रॉब्लम्स होने के चांसेस होते हैं। आपको अपने आप को बिल्कुल दूर रखना है अल्कोहल से और रिच फूड से या नॉन वेज फूड से। अपने आप को आप बचा के रखिए, अपनी सेहत पे ध्यान दीजिए, अपनी एनर्जी को सही डायरेक्शन में चैनलाइज कीजिए। तो ये मैंने आपको सारे बताए नंबर 1 टू 9 तक। आई होप कि आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन बहुत ही यूज़फुल लगे होंगे और आप जितने भी precautions हैं आप लीजिए और यदि आपको लगता है कि आपके अंदर कोई भी ऐसे प्रॉब्लम्स डेवलप हो रहे हैं तो आप इमीडिएटली डॉक्टर से चेक करवाइए, क्योंकि जब आप कोई चीज़ जानते हैं तो उसे इग्नोर करना सही नहीं है। यदि आप कोई चीज़ के बारे में नहीं जानते तो वो आपकी बॉडी में डेवलप होती रहती है। इसीलिए मेरा मकसद यही है कि आपको मैं पहले से अलर्ट करूँ कि आपको किस-किस चीज़ से अपने आप को बचा के रखना है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा और आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। बहुत सारे लोग मुझसे ये बोल रहे हैं कि मैं न्यू ईयर के प्रेडिक्शन के बारे में एक वीडियो बनाऊं, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ईयर 2021 कैसा होने वाला है हम सब के लिए उसके बारे में बताऊंगी और बहुत इंटरेस्टिंग होगा वो वीडियो। तो keep watching my video, like my videos and uh, please subscribe to my channel if you have not subscribed yet, and please don't forget to press that bell icon to get the notifications. Thank you for watching.